इस हफ्ते थिएटर में रिलीज हुई दो मेगा बजट मूवीज, साढ़े तीन सौ करोड़ में bade miyan chote miyan, जिसमें akshay kumar टाइगर श्रॉफ ने एक्शन बनाया है, तो दूसरी तरफ Maidaan को बनाने में पूरे सौ करोड़ खर्च किए गए। इवन रिलीज करते करते पांच साल बीत गए। अजय देवगन क्लासिक परफॉर्मेंस। लेकिन क्या आप यकीन करोगे, इन दोनों फिल्मों को काफी पीछे छोड़ दिया है एक स्मॉल बजट सिर्फ बीस करोड़ में बनने वाले मलयालम सिनेमा ने। aavesham फिल्म को रिलीज के लिए जितनी स्क्रीन्स मिली हैं वो शायद बाकी दोनों बड़ी मूवीज के कंपैरिजन में वन टेंथ भी नहीं होंगी। लेकिन फिल्म देखने के बाद लोगों को जो सेटिस्फेक्शन मिला है वो bade miyan chote miyan और Maidaan दोनों से टेन टाइम्स ज्यादा है बॉस, और इस बात से मैं हंड्रेड परसेंट एग्री करती हूँ। कल रात को मैंने फिल्म देखी और देखते ही एक बात दिमाग में अचानक से आ गई, इतनी बढ़िया फिल्म है कि Bollywood खुद को रोक नहीं पाएगा इसको रीमेक करने से। कहानी एक खतरनाक गैंगस्टर की है जिससे शहर के सिर्फ लोग नहीं बाकी बड़े-बड़े गैंगस्टर्स भी बुरी तरह कांपते हैं। रंगा सिर्फ नाम ही काफी है। और फिर एक बार में रंगा को मिलते हैं तीन कॉलेज स्टूडेंट्स जो अपने सीनियर्स के साथ वही करना चाहते हैं जो थ्री इडियट्स में आमिर खान ने किया था। शहर के सबसे पावरफुल आदमी से दोस्ती कर लो, सीनियर्स क्या पूरा कॉलेज आपसे डरने लग जाएगा। ये आइडिया जिसके भी दिमाग में आया वो पक्का जीनियस था सर, क्योंकि रंगा से मिलने के बाद अपने लड़कों की लाइफ तो सेट है, रहने को घर मिल गया, कॉलेज जाने को बुलेट, और हाँ शाम को बार में ड्रिंक्स एकदम फ्री लाइफ टाइम। सब कुछ बढ़िया चल रहा था, रंगा भैया जिंदाबाद। लेकिन अचानक से वक्त बदलता है, जज्बात बदल जाते हैं जब घर के किचन से एक लाश बाहर निकलती है और वो सुंदर सी पेंटिंग जो दीवार पे लगी है उसको जरा सा हटा के दीवार पे जो लाल रंग चढ़ा है वो पेंट का नहीं खून का है, इंसान का खून। कौन था वो जिसकी लाश पे ये घर खड़ा है? रंगा की दोस्ती तो सबने देख ली, लेकिन जब दुश्मनी होगी तो कहीं घर की दीवार पे इन तीनों की पेंटिंग तो नहीं टंगी होगी। Suspense, thrill, action, comedy, tragedy, mass masala, जो भी आपको पसंद है सब कुछ aavesham के अंदर मिलेगा। पांच छह फिल्मों के बराबर है ये एक फिल्म। सच बोलूं काफी टाइम बाद एक ऐसी फिल्म देखी जिसके अगले सीन में क्या होगा वो पहले से बिल्कुल गेस नहीं कर सकते आप। Smart unpredictable cinema. Aavesham एक डिफरेंट यूनिक फिल्म है जिसका सब्जेक्ट कॉलेज की वजह से काफी रिलेटेबल लगता है, लेकिन रंगा से जुड़ा हुआ ट्विस्ट पूरी कहानी सरप्राइज बना देता है। रंगा वाले कैरेक्टर की writing, criminal, psychopath, comedian, layers ही लेयर्स हैं भाई, और किस टाइम पे कौन सा वाला स्क्रीन पे मौजूद है कोई नहीं जानता। कमाल की बात है फिल्म के सीन्स में बिना कुछ बोले भी इस लेवल की कॉमेडी हो जाती है जितना आप पिछले कई सालों में किसी पूरी फिल्म में भी नहीं हंसे होगे। बाकी एक्टर्स को जरूरत पड़ती है डायलॉग्स की अपना प्रेजेंस किसी फिल्म में फील कराने के लिए, लेकिन Fahadh Faasil बिना कुछ बोले सिर्फ आंखों से सबको हिला देते हैं। पूरे इंडियन सिनेमा के बाकी एक्टर्स एक तरफ और दूसरी तरफ अकेले Fahadh Faasil. अगर टैलेंट के स्केल पे नापोगे तो मशीन दूसरी साइड अपने आप गिर जाएगी। फिल्म में आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि Fahadh Faasil सिर्फ एक एक्टर है, कहानी में चार पांच रूप बदलते हैं ये, डर लगेगा, हंसी आएगी, साइकोपंथी और इमोशनल साइड। रंगा का कैरेक्टर मलयालम सिनेमा का सबसे मासी रोल माना जाएगा। बिना मशीन गन सिर्फ अपने हाथों के इशारों से सीन को मास बना दिया। सीतारामम याद है जिसने लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन जैसी movie से कम्पीट किया और बाद में पब्लिक ने उसको one of the best film बोला। ठीक वैसे ही aavesham एक कल्ट क्लासिक बनने वाली है। इस फिल्म को बहुत कम लोग देखेंगे, लेकिन जो देख लेगा वो दूसरों से खुद को बेहतर सिनेमा लवर बोलेगा। फिल्म को मेरी तरफ से मिलने वाले हैं पांच में से पूरे साढ़े तीन स्टार्स। डायरेक्शन पावर जिंदाबाद। नॉर्मल सीन्स को कैसे मासी और फनी बनाना वो भी एक साथ, वाओ। फाफा Fahadh Faasil experience, Indian cinema lucky है जो ऐसा एक्टर हमको मिला है। अनप्रिडिक्टेबल कहानी, सिंपल इजी लेकिन फुल ऑफ सरप्राइजेस एंड थोड़ा बहुत डर भी।
और आधा स्टार स्पेशली फॉर रंगा वाला कैरेक्टर, इनके आते ही फिल्म का लेवल बदल जाता है। नेगेटिव्स में बड़ी शिकायत, कहानी थोड़ा और डिटेल्ड होती मजा आ जाता, खून खराबा विद फाफा नहीं किया, अपॉर्चुनिटी मिस्ड। छोटी शिकायत ये कि क्लाइमेक्स थोड़ा फास्ट और इम्पैक्टलेस लगा मुझे, कहानी बेटर तो नहीं लेकिन पावरफुल एंडिंग डिजर्व करती है। बॉस अगर सच में अच्छा सिनेमा देखना है तो aavesham को गलती से भी मिस मत करना, ये फिल्म स्पेशल है, रीमेक बनने से पहले ओरिजिनल देख डालो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.